भारत माता की।
उनको ऐतिहासिक हार दिलाने का काम करेंगे।
समाजवादी पार्टी के मुखिया और यूपी के पूर्व सीएम akhilesh yadav ने दो हज़ार बाईस के सियासी रण के लिए मैनपुरी जिले की करहल सीट से हुंकार भरी है। मैनपुरी को समाजवादी पार्टी के संस्थापक और पिता मुलायम सिंह यादव की कर्मभूमि माना जाता है। अब मैनपुरी की करहल सीट से akhilesh yadav अपना पहला विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं। करहल से पिता मुलायम सिंह यादव ने राजनीति की शुरुआत की तो अखिलेश पिता की विरासत को आगे बढ़ाने की तैयारी में हैं।
चौधरी चरण सिंह जी, बाबा टिकैत जी, नेताजी और अजीत सिंह जी ने लगातार समय समय पर सरकार को जगाने का काम किया। जो सरकारें गूंगी बहरी हो गई थीं उनको जगाया, उस आंदोलन को आगे बढ़ाने का काम किया। मुझे खुशी है इस बात की कि आज jayant chaudhary जी और हम लोग मिलकर के उस विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं।
लगातार तीन बार सांसद रह चुके हैं akhilesh yadav. akhilesh yadav Azamgarh से मौजूदा सांसद हैं। वो लगातार तीन बार सांसद रह चुके हैं। akhilesh yadav को राज्य के सबसे युवा मुख्यमंत्री बनने का गौरव हासिल है। akhilesh yadav ने दो हज़ार बारह में यूपी की सत्ता संभालने के बाद अपनी सरकार के कार्यकाल के दौरान यूपी में विकास के कई कामों को अंजाम तक पहुंचाया। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे और लखनऊ मेट्रो प्रोजेक्ट उनके ड्रीम प्रोजेक्ट माने जाते हैं।
देखिए, मुझे खुशी है इस बात की, ये वो समाजवादी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है जो समाजवादियों ने बनाया था और जिस तरीके से जनता ने मन बनाया है, इस गाजीपुर बॉर्डर से लेकर के दूसरे गाजीपुर बॉर्डर तक भारतीय जनता पार्टी का सफाया होगा। आने वाले समय में BJP का पता नहीं लगेगा और बदलाव उत्तर प्रदेश में होना है।
akhilesh yadav के लिए साल दो हज़ार सत्रह का विधानसभा चुनाव अग्नि परीक्षा था। ये चुनाव इतिहास रचने का मौका भी था। साल दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव से ऐन पहले akhilesh yadav को अपनी ही पार्टी में पिता मुलायम सिंह द्वारा निष्कासन तक झेलना पड़ा था। चाचा भतीजे के बीच चली पार्टी में वर्चस्व की लड़ाई के दौरान समाजवादी पार्टी के तत्कालीन मुखिया मुलायम सिंह यादव ने akhilesh yadav को पार्टी से तीस दिसंबर दो हज़ार सोलह को छह साल के लिए निष्कासित कर दिया था। लेकिन पिता पुत्र के भावनात्मक संबंधों के बीच राजनीति ज्यादा समय दीवार खड़ी न कर सकी। akhilesh yadav को उनकी पार्टी में खोया गौरव प्राप्त हुआ। वो पार्टी के मुखिया और सर्वे सर्वा बने। पिता ने उन्हें भविष्य में विजय भव का आशीर्वाद दिया। लेकिन उससे पहले अखिलेश की सियासी पारी ने उत्तर प्रदेश और देश की राजनीति के कई पड़ाव देखे।
akhilesh yadav साल दो हज़ार में उत्तर प्रदेश की कन्नौज लोकसभा सीट से उपचुनाव जीते। पहली बार केवल छब्बीस साल की उम्र में चुनाव जीता। साल दो हज़ार चार के लोकसभा चुनाव में दूसरी बार सांसद का चुनाव जीते। साल दो हज़ार नौ में तीसरी बार लोकसभा चुनाव जीते। दो हज़ार बारह के विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने यूपी में जीती दो सौ चौबीस सीटें। दो हज़ार बारह का यूपी विधानसभा चुनाव अखिलेश के सियासी सफर में टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। उनके नेतृत्व में विधानसभा चुनाव लड़ा गया। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी को जबरदस्त सफलता मिली। समाजवादी पार्टी यूपी में कुल दो सौ चौबीस सीटें जीतने में कामयाब रही। इस भारी जीत के पीछे छात्रों को लैपटॉप बांटने की योजनाओं को अखिलेश की रणनीतिक कामयाबी माना गया। akhilesh yadav केवल अड़तीस साल की उम्र में यूपी के युवा सीएम बने। दस मार्च दो हज़ार बारह को akhilesh yadav को उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी का नेता चुना गया। पंद्रह मार्च दो हज़ार बारह को akhilesh yadav ने राज्य के बीसवें मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। पांच मई दो हज़ार बारह को akhilesh yadav उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्य बन गए। सैफई से सिडनी का सफर तय करने वाले सियासी खिलाड़ी। akhilesh yadav का जन्म इटावा जिले में सैफई गांव में एक जुलाई उन्नीस सौ तिहत्तर को हुआ था। शुरुआती पढ़ाई इटावा से करने के बाद राजस्थान के धौलपुर से अखिलेश ने पढ़ाई की। इसके बाद वो ऑस्ट्रेलिया चले गए। सिडनी से एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग में डिग्री हासिल कर भारत लौटे। सैफई से सिडनी के सफर के बाद अब सियासत में akhilesh yadav बाईस साल का सफर तय कर चुके हैं। साल दो हज़ार बाईस का चुनाव सिर्फ हार जीत का सवाल नहीं है, यूपी की सत्ता में वापसी करना उनका लक्ष्य है। दो हज़ार सत्रह में करारी हार के बाद अखिलेश ने पांच सालों में बहुत कुछ सीखा है। राजनीति में हमेशा कुछ नया प्रयोग करने के लिए वो जाने जाते हैं। साल दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में उन्होंने कांग्रेस के साथ गठबंधन किया। वहीं साल दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में उन्होंने बी एस पी के साथ गठबंधन किया। हालांकि उनके फैसले सही साबित नहीं हुए। लेकिन बाईस साल के सियासी सफर में akhilesh yadav अब पूरी तरह परिपक्व हो चुके हैं। वो बड़े दलों के साथ छोटे दलों की अहमियत समझ चुके हैं। वो मुद्दों को उठाने में पीछे नहीं है। वो यूपी में खुद की पार्टी को मुख्य विपक्षी दल के तौर पर स्थापित कर चुके हैं। वो बीजेपी को जगह-जगह चुनौती दे रहे हैं।